गुड मॉर्णी स्टूडेंट बेटा जी आज सीकरांगे गुर्मुत कावे विच शिरी गुरु नानक देव जी दिया रचना मां तेहां दी रचना है गगन मिथाल ठीक है बेटा बाके यहीं पहले हैं वीडियो शुकार चुके हैं तो हूने शुरू कर लने हैं फर्स्ट है गगन मिथाल रवी चन्द दीपक बने तारिका मंडल जगत मोती कैंदे की जीड़ गगन के अकाश थीक हैं आसमान जीड़ है जीड़ आसमान है ओ एक थाल बने आम है जीड़ रवी ते चान्द है मत्तो सूरज चंदरमाए येकी बनेने ओधे वेच चान्न ते सूरज दीपक मन दीवे बनेने ते तारिका मंडल जगत मोती ते जड़े तार्यां दा समू है ओ थाली विच रखन वाले मोती बनेने केंदे दूप मल्यान नो पवन चवरो करे सगल बन रही फुलत जोती केंदे के जड़ी मल्या हवा तो आम परवतो आनवली हवाव है एन्नी सुगंदित है के ओ तूप दा काम कर रही है ते हवा जड़ी है चोर कर रही है तो चैवे सारी बनासपती है सगल मतलब सारे बन बनसपती फूल बनी हुए है जिससे आती कर देया ओधे विच थाल हुंदा है फुल्ला थी भी फिर भारिश कर देने तो फोल भी उपर सुट देने तो ए जड़ा शगल बनस्पती फुल्लत जोती कैंद मतलव है कि ए सारा जड़ा बनस्पती ए फोल दे रही है ठीच है नास्ट है कैंदे कैसी आर्ती होवे बवखंडना तेरी आर्ती अनहता अनहता सबत वजन्त पेरी ठीक है वजन्त पेरी कैंदे कि हे परमात्मा कैंदा मतलव कि हे अनहत मतलव बवखंडना कैंदे कि हे परमात्मा जीवानू मुक्तिते जनम मरंदे चक्णातू बचान वाले प मोल आरती एह जी सोनी आरती हो रही है कि जिस वीच अनहत मतलूं दा जो बिना वजाए जिस वीच बिना वजाए नगारयां दी अवाज आ रही है जड़ी के इस आरती नू बहुत ही सोना द अदबुद बना रही है ठीक है पर सांगे में चेहीं लिखांगे इन्दे के एह शबद कावी टोटा सहत माला दस पाठ पुस्तक विच दर्ज गुरुनानक देवजी दी रचना गगल में थाल वी चुले गई है इस गुरुजी इस कावी टोटे विच दस देहान की सारी कुदरत हर समय पर मातमा दी आर्थी उतारन विच लगी होई है ते जीव जन्तू पर मातमा दे चर्णा ना जुड़ के सिख्या प्रापत कर रहे हैं ठीक है मेटा व्याख्या वेच की लिखांगे के इन्दे के गुरुजी फर्मावन देहान की सारी कुदरत पर मातमा दी उतार आर्थी उतार रहे है मतर्द गुदरत वेच की आर्थी के सगल बन रई फुलत जोती सारी जड़ी बनस पति और फुल दे रहे है आर्तीनों ठीक है केंदे तार्यांदा समू मोती हान ते मल्या परबत वल्लू आन वाली शुद्ध हवा तूफ दा अहसास करवांदी है जिस तरह तूफ तखाओ कार बेचे तो बड़ी सोनी खुशबू आंदी है उसे तरह जिने मल्या परबत दू हवांदी तो ओ एक खुश जिवांदे जनम और क्टन वाली परमातमा वा खंड़ना मतला जीवांदे जनम और दे चकरान वाली परमातमा तेरी ऐसी सुंदर आर्ती हो रही है जिस विक बिना वजाए नगार्यां दि आवाज इसनुं हुळ वी सोनी बना रही है ठीक है फीटा नेस्ट है केंदे सहस तव नयन मतलब कोई नहीं हुआख स्ष मतलना हक्ताव तेरी नें मतलन अखां मतलन कोई नहीं है हैं तो हैं क्यों सहज मूर्थ मूर्थ नना एक तो ही कियोंदे कि फिर 動ते तेरे कि कि outputते हाएं मतवर हजारा मूर्थ ने तो फिर भी तेरी मूर्थ नें क्योंकि विख भी देट जिरप परमातमा का है क्यों तेरे वास्ते है और हजारा ओधियां सूरत नहीं क्योंकि कुनेश जड़ा और मतमा है तो यह दिए नहीं है कि इन्हों साइंस ने बनाया जिसना कि आज कल दे समय वेच साइंस बोद डिवैल्प और परमातमा जड़ा ओ इनसान नो बनान दा उन्ने परमातमा ने नाखश दिते परमातमा ने मनुख नो अकार दिता है केंदे हजारां लोगां देवेच केंदे न केंदे परमात मा हार एक वेच वास कर्दा केंदे कि हजारां लोगां देजी सूर्ट मही केंदे कि हमें मतंद हजारां तेरे सोने सोने बड़े निर्मल विमल मतद निर्मल सोने सोने पेर ने पर फेर भी तेरा कोई नाक नहीं केंदे कि एस कोतक हुआ के परवे पर man इनना शकला बनान वाला हैं इनने लोकान बनान वाला हैं तो पर फेर भी तेरे कोई शकल नहीं है ठीक है तो मैं इस अच्रज काम नूँ वे के बहुत खेरान हुनदा है केंदे केंदे के सब मैं है जोत जोत है सोई केंदे के हे परमातमा जे तेरिया हजारा अखा ते हजारा शकला नू बनान वाला हजारा कदमा नू बनान वाला हजारा नाक नू बनान वाला है तो फेर भी तरह कोई अकार नी केंदे के सारे जीवां वेचे ओही परमातमा दी जो बाती सबते हैं, सकते हैं न रचान Ethan, यहीं है कि भैज गोरी किरपा उन्वाम, कि अ प्रह्प आत जोरी के Mansa सब्सक्र तरहे हैं, भी बीच है, देगो उस सूज भूज नो इंसान प्रापत कर सकता है ठीक है गुर साखी जोत परगट हुई फिर केंदे ने परकेंदे कि ए जरी जोत है जिसरा कि सारे जीवां वेच परमातमा दी जोडत है तो ए जरी जोत है ए जरी परकाश जीवां दी वेच सूज भूज पैदा करता है क्यान जेड़ा गुरु दि सिख्या नाल ही हुनद से जोत परगट हुई औो किधि किरुपा दिनाल हुनद का गुरु दि सिख्या देना फिक है नेजट है केंदें जोतिस पाए पावे सो आरती होवे फिर केंदें कि हे सरव्यापक जोड जोत दी आरती या हे परमात्मा ये जड़ी तेरी आरती है ते इंसान इस आरती विच की पुमी का निबा सकता है इंसान सिर्फ इना कहाता है कि जो भी हो रहा है जो इस संसार विच हो रहा है ओ सिर्फ परमात्मा दी किरपा देनाल ही हो रहा है ओ ही जीवा नू चंगा लगना चाहिए है ठीक है केंदे हार चरन कमल मकरद लोबित मनो अन दिने मोही आही प्यासा फिर केंदे हार चरन कमल केंदे कि परमात्मा दे चरन रूपी मकरद मतलने रास ठीक है जीरा केंदे कि हून मेरे मान दे विच एही आरसा है एही मेरा मान इस गालनो लल चंदा है कि जीरे परमात्मा दे चरन रूपी फुलना दा रास आ ओ मैं पीमा उस रास नू पीन वस दे मेरा मान लल चंदा है जा कहलो कि मैंनो इससे रास दी प्यास लगी होई है ठीक है किर्पा जल्द देही नानक सा रंग क्यूं होई जाके तेरा नाम वसा फिर केंदेने कि हे परमात्मा जे तेरी किर्पा होई शिरी गुर्णान जी जड़ेने ओ अपने आपनो सा रंग मतब पपी हे दे रूप विच केंदेने कि परमात्मा जे तेरी मेहर होई ते फिर तुम इनू अपना जाल दे इस दी पर कतनाल मैं तेरे नाम विच मस्त रहा एहो जाल दे, एहो जी मेरे ते किरपा कर कि मैं तेरे नाम विच मस्त रहां ते दे विच बेटा ही जड़ा पर सांग है और उपरोकत करांगे ते वे अख्या ही इस तरह कर दे हैं किन दे कि इस कावी टोटे विच गुरु जी फर्मावन दे हां कि पर्मातमा दिया हजारा अकाहान पर फिर वी उस दी कोई आख नहीं पावे ही है कि पर्मातमा निराकार है उस दे कोई अकार उस दी कोई शेप नहीं है पर्मातमा दिया हजारा सकलाहान पर फिर वी उस दे वास्ते कोई शेकल नहीं उस दे हजारा पैर हन पर फिर वी उस दा कोई पैर नहीं, इससे तरह परमातमा दे हजारा नाक हन पर फिर वी उस दा कोई नाक नहीं गुर जी परमात्मा दे अजेहे को तक नू वेक के बहुत हैरान हन। गुर जी फिरमां दे हन के सारे जीवा विच परमात्मा दे जोत जाग रही है अते इससे परकाश दे कारण जीव विच सूझ भूज है। जो कुझ उस दी रजा विच हो रहा है वो जीवा नू चंगा लगे। परमात्मा दे मर्जिनल होंदा है ते ओ हनू कबूल होना चाहिए ते ओ दी रजा विच हनू रहना चाहिए। फिर केंदे कि हे परमात्मा तेरे चनल रुपी फुलां दे रास लेई मेरा मनलल चाहिए। मैंनू किसे रास दी प्यास इसे रास दी प्यास लगी होई है इसे रास दी प्यास देन रात लगी होई है मैंनू पाव इते मैंनू कोण है शिरी गुर नानक देव जी केंदे मैंनू पाव गुरु नानक रूपी पपी है नू अपनी मेहरदा जाल दे मैंनू पाव नानक बोद इजी लिख्याने एनना अच्छी तरा लेखला ना ते नास्ट वीडियो वेच एदे क्वश्चिन असर करांगे एननो त्या ना वेखो नास्ट वीडियो च मिल देहां टेक केर